नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे चैनल aapkistudy में। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सागर परिक्रमा क्या है। हाल ही में आज़ादी के 75वें साल के अवसर पर मत्स्य पालन, पशुपालन व डेयरी मंत्री श्री पुरुषोत्तम रुपाला ने 5 मार्च 2022 को एक सागर परिक्रमा नामक कार्यक्रम की शुरुआत की है। इस कार्यक्रम में मत्स्य पालन विभाग, भारतीय तटरक्षक बल, राष्ट्रीय मत्स्य विकास बोर्ड, गुजरात समुद्री बोर्ड और मछुआरों के प्रतिनिधियों ने संयुक्त रूप से भाग लिया है। इसकी शुरुआत गुजरात के कच्छ जिले के मांडवी तट से किया गया है। इस कार्यक्रम के तहत एक नेविगेशन यात्रा की जाएगी जो सभी तटीय राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों से गुजरेगी। इसका उद्देश्य सभी मछुआरों, मछली किसानों और अन्य हितधारकों के साथ एकता का भाव दर्शाना है। तटीय क्षेत्रों में रहने वाले मछुआरों की समस्याओं को जानने के लिए मछुआरों एवं मात्स्यिकी से जुड़े समुदायों और हितधारकों के साथ बातचीत करने के उद्देश्य से इस यात्रा को आयोजित किया जा रहा है। सागर परिक्रमा की यह यात्रा देश की खाद्य सुरक्षा, तटीय मछुआरा समुदायों की आजीविका और समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र की सुरक्षा के लिए समुद्री मत्स्य संसाधनों के उपयोग में स्थायी संतुलन पर केंद्रित करना है। इस प्रकार सागर परिक्रमा कार्यक्रम आज़ादी के 75वें साल के अवसर पर अपने लोगों, संस्कृति एवं उपलब्धियों के गौरवशाली इतिहास को रेखांकित करने और उसका उत्सव मनाने से जुड़ी एक महत्वपूर्ण पहल थी। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।